C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ पंद्रह, Soordas Ke Pad. पृष्ठ बयानवे।
एक, मैया कबहीं बढ़ेगी चोटी, किति बार मोहि दूध पियत भई, यह अजहूँ है छोटी। तू जो कहती बल की बेनी जौं, होए है लांबी मोटी। काढ़त गुहत नहवावत जय है, नागिन सी भुई लोटी। कांचो दूध पियावत पचि पचि, देती न माखन रोटी। सूर चिर जीवौ दोऊ भैया, हरि हलधर की जोटी।
दो, तेरे लाल मेरो माखन खायो, दोपहर दिवस जानि घर सूनो, ढूंढ ढंढोर आप ही आयो। खोल किवार पैठ मंदिर में, दूध दही सब सखन खवायो। ऊखल चढ़ी सीकै को लीन्हो, अनभावत भुई में ढरकायो। दिन प्रतिहानि होति गोरस की, यह ढोटा कौन नए ढंग लायो। सूर श्याम को हटक न राखें, तै ही पूथ अनोखो जायो। पृष्ठ तिरानवे। प्रश्न अभ्यास।
पदों से। एक, बालक श्री कृष्ण किस लोभ के कारण दूध पीने के लिए तैयार हुए?
दो, श्री कृष्ण अपनी चोटी के विषय में क्या-क्या सोच रहे थे?
तीन, दूध की तुलना में श्री कृष्ण कौन से खाद्य पदार्थ को अधिक पसंद करते हैं?
चार, तै ही पूत अनोखो जायो पंक्तियों में ग्वालन के मन के कौन से भाव मुखरित हो रहे हैं?
पांच, मक्खन चुराते और खाते समय श्री कृष्ण थोड़ा सा मक्खन बिखरा क्यों देते हैं?
छह, दोनों पदों में से आपको कौन सा पद अधिक अच्छा लगा और क्यों?
अनुमान और कल्पना।
एक, दूसरे पद को पढ़कर बताइए कि आपके अनुसार उस समय श्री कृष्ण की उम्र क्या रही होगी।
दो, ऐसा हुआ हो कभी कि मां के मना करने पर भी घर में उपलब्ध किसी स्वादिष्ट वस्तु को आपने चुपके चुपके थोड़ा बहुत खा लिया हो और चोरी पकड़े जाने पर कोई बहाना भी बनाया हो। अपनी आप बीती की तुलना श्री कृष्ण की बाल लीला से कीजिए।
तीन, किसी ऐसी घटना के विषय में लिखिए जब किसी ने आपकी शिकायत की हो और फिर आपके किसी अभिभावक, माता-पिता, बड़ा भाई बहन इत्यादि ने आपसे उत्तर मांगा हो।
भाषा की बात।
एक, श्री कृष्ण गोपियों का माखन चुरा चुरा कर खाते थे, इसलिए उन्हें माखन चुराने वाला भी कहा गया है। इसके लिए एक शब्द दीजिए।
दो, श्री कृष्ण के लिए पांच पर्यायवाची शब्द लिखिए।
पृष्ठ चौरानवे।
तीन, कुछ शब्द परस्पर मिलते जुलते अर्थ वाले होते हैं, उन्हें पर्यायवाची कहते हैं, और कुछ विपरीत अर्थ वाले भी। समानार्थी शब्द पर्यायवाची कहे जाते हैं और विपरीतार्थक शब्द विलोम, जैसे पर्यायवाची चंद्रमा,
शशि, इंदु, राका, भ्रमर, भौरा, मधुप, रवि, भानु, दिनकर,
मधुकर, सूर्य, विपरीतार्थक दिन, श्वेत, शीत।
रात, श्याम, उष्ण,
पाठों से दोनों प्रकार के शब्दों को खोजकर लिखिए। शब्दार्थ, अजहूं,
आज भी, बलराम, चोटी, होगी, बाल बनाना, गूंथना,
बल, बेनी, ह्वै, काढ़त, गुहत, भूई,
पृथ्वी, भूमि, लौटने लगी,
लोटी, पची पची, हरिहलधर,
बार बार, कृष्ण बलराम, जोड़ी,
जोटी, पैठी,
घुसकर, छींका जिसमें दूध दही आदि रखा जाता है।
सीके, गोरस,
गाय के दूध से बने पदार्थ दही, मक्खन, घी आदि।
ढोटा।
लड़का। अभी आप सुन रहे थे पाठ पंद्रह, Soordas Ke Pad. प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.